नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 26 वर्ष की महिला कैथली का अध्ययन करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में अपना ये पढ़ाई कर रही हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहती है। मूल प्रश्न के वैवाहिक जीवन को लेके है, विवाह कब होगा और किस व्यक्ति से होगा और आगे का जीवन कैसा रहेगा, शादी के बाद की क्या उन्नति व प्रगति देखने को मिलेगी, इन सारे महत्वपूर्ण विषयों पर इनको जानना है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके इस क्वेश्चंस को हमने बारीकी पूर्वक समझ लिया है, जान लिया है, देख लिया है। अब मैं चीज़ों को समझाने का प्रयास करूंगा, बताने का प्रयास करूंगा ताकि आपके जीवन में भी नई नई सार्थकताएं आएँ और आप जीवन पर आगे बढ़ने के लिए पूर्णतः समर्पित हो पाएँ। तो आइए एक एक करके चीज़ों को हम समझने का और देखने का, जानने का प्रयास करते हैं और मूल रूप से आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले चीज़, विवाह संबंधी मामले में अगर कोई व्यक्ति मेरे से जानना चाहता है तो विवाह रेखा का बड़ा महत्व होता है किसी भी व्यक्ति के हाथ पर। अगर आपके हाथ पर विवाह रेखा सार्थकता के साथ है तो वैवाहिक जीवन आपका बहुत जल्दी एक्टिवेट होगा, मतलब आपकी शादी बहुत जल्दी होगी। तो अब इनके हाथ पर विवाह रेखा की मैं बात करूं तो एक धूमिल था, एक यहाँ आगे था, मतलब थोड़ी धूमिल विवाह रेखा मुझे आपके हाथ पर दिखी। इसका मतलब है कि थोड़ा लेट होगा आपका शादी। डेफिनेटली इसका अर्थ है कि इस जातक ऐसे व्यक्तियों का शादी थोड़ा लेट होता है। इस केस में विवाह लेट होने के योग बनते हैं, इस केस में शादी लेट होने के योग बनते हैं। ये रियलिटी है, ये रियलिटी है। इस बात को आप ध्यान में रखें, क्योंकि अगर विवाह रेखा शुरुआती दौर में धूमिल हो तो ये शादी लेट की समस्याओं को बताता है। इस केस में व्यक्ति के जीवन में जो वैवाहिक जीवन का सुख होता है वो लेट देखने को मिलता है। चलिए, ये तो हो गई बात। अब हम आगे बात कर लेते हैं, आगे चीज़ों को समझ लेते हैं, जान लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या किस प्रकार की चीज़ें हैं और आपके हाथ पर और आपके जीवन कैसे बीतेगी, सार्थकताओं के साथ बीतेगी कि नहीं, इस विषय पर भी हम बात कर लेते हैं। तो अब विवाह रेखा के पश्चात आपको क्या देखना है? विवाह रेखा के पश्चात आपको देखना है कि बृहस्पति का क्या स्थिति है, क्योंकि बृहस्पति वैवाहिक जीवन के सुख को बताता है। अगर बृहस्पति किसी व्यक्ति का बेहतर रहता है तो वैवाहिक जीवन का सुख इनको जल्दी देखने को मिलता है। और इनकी बृहस्पति में थोड़ी सी गड़बड़ी मुझे नजर आ रही है, थोड़ा दबाव में है, तो इस केस में भी जातक के जीवन में सर्टन प्रॉब्लम्स देखने को मिलते हैं, सर्टन समस्याएं देखने को मिलते हैं जो वैवाहिक जीवन से जुड़े हुए होते हैं। हालांकि अभी आपकी आयु 26 वर्ष की ही है, तो इस बृहस्पति को एक्टिवेट करने के लिए कुछ सर्टन उपाय करने के बाद आपके जीवन में वैवाहिक जीवन का सुख जल्दी मिलेगा। और सबसे महत्वपूर्ण बात होती है, लोग पूछते हैं गुरुजी आप उपाय का डिस्कस क्यों ना करते?
तो देखिए, हर एक व्यक्ति के हिसाब से उपाय अलग-अलग होते हैं। अगर मैं डिस्कस कर दूंगा और आपने वो उपाय कर लिया, आपको बेनिफिट नहीं मिला, उल्टा साइड इफेक्ट मिल गया, तो ये कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छी बात नहीं होगी ना। इसलिए मैं उपाय जिसका, जिस व्यक्ति का हाथ होता है वो पर्सनली बताता हूँ और जो यूनिवर्सल उपाय है वो मैं वीडियोज़ में बताने का कोशिश करता हूँ। लेकिन बेनिफिट आपको होता है यूनिवर्सल उपाय से नहीं, पार्टिकुलरली उपाय से। तो पार्टिकुलर उपाय करना ज़रूरी है, यूनिवर्सल उपाय से ज़्यादा बेहतर माना जाता है। चलिए अब हम आगे बात कर लेते हैं। अब थोड़ा पॉजिटिव वे में बात कर लें कि शादी के बाद की जीवन कैसी रहेगी, जीवन में क्या उपलब्धियां हैं, क्या सार्थकताएं हैं, कैसी कैसी परेशानियां नहीं हैं, कैसी सार्थकताएं, उन सब विषय पर हम आगे इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा ये भाग्य रेखा। तो भाग्य रेखा में कोई कमी नहीं है, इवन भाग्य रेखा आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति में है। थोड़ा परिवर्तन है, मतलब नौकरी में परिवर्तन आएगा, जॉब चेंजेस होने के कंडीशंस को ये डेफिनेटली बता रहा है। इस केस में व्यक्ति के जॉब चेंज होने की स्थिति को ये सामान्य रूप से परिचय कराता है, मतलब इनका परिवर्तन लाइफ में होता है, तय है। इसके बाद अगर हम बात कर लें और चीज़ों को समझ लें तो ये सूर्य रेखा भी को बहुत ही बेहतर स्थिति में है। तो इस सूर्य रेखा का भी फल जातक को अच्छा मिलता है। इस सूर्य रेखा के द्वारा भी जातक के जीवन में नई उपलब्धियां व नई प्रगतियां इनको देखने को मिलती है, सार्थकताओं के साथ जीवन में फल आता है। बुद्ध रेखा कोई बहुत सार्थक नहीं थी तो कहाँ आपको नौकरी वोकरी तो करनी है नहीं, तो बुद्ध रेखा का विशेष इंपॉर्टेंस होगा नहीं यहाँ पर। जब जॉब करना होता है व्यक्तियों को तब जाके बुद्ध रेखा का इंपॉर्टेंस होता है, जब जॉब नहीं करना होता तो बुद्ध रेखा को लेके खास फल जातक के जीवन में देखने को नहीं मिलता और ना ही ज़रूरी है कि ये बुद्ध रेखा को लेकर इतने चिंतित रहे। इसके बाद अब बात कर लेते हैं, थोड़ा चीज़ों को समझ लेते हैं। तो आप देखेंगी तो जीवन रेखा पर राहु रेखा, अगर जीवन में नई उपलब्धि व सार्थकताएं चाहिए तो इस राहु रेखा के लिए भी आपको उपाय करने हैं। ये राहु रेखा के लिए भी उपाय करेंगी तभी जाके जीवन में नई उपलब्धियां व नई सार्थकताएं आपको देखने को मिलेंगी। ये रियलिटी है, ये सच है, इस बात को दिमाग में लेके आपको चलना है। इसके बाद अगर आप देखें तो नेगेटिविटी में अगर मैं बात कर लूँ तो बृहस्पति का डाउन था, वो तो मैंने आपको बता दिया। अभी जीवन रेखा से आगे की लाइफ को हम कवर करेंगे, चीज़ों को समझेंगे। तो सबसे पहले तो ये माइंड लाइन है, ये लाइफ लाइन है। हाईली इंडिपेंडेंट इन नेचर, जहाँ पर आपको दिख रहा है प्रोग्रेस लाइन, जीवन में ग्रोथ होता है, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी दूर कर रही है। बट ये सब जो राहु रेखा है ना, ये पारस्परिक तनाव को बताती है। ये लगभग थर्टी ईयर्स तक आपके हाथ पर है, तो ये जीवन में तीस वर्ष के आयु तक आपके जीवन में थोड़े बहुत तनाव को ये इंडिकेट करेगा। यहाँ से आप देखोगे तो एक लगभग बत्तीस में ग्रोथ था, फिर तैंतीस में राहु रेखा, मतलब परस्पर राहु रेखा चली है। कोई ना कोई, कोई ना कोई समस्याएं आती रहती हैं, लेकिन कोई बात नहीं, आप महादेव की आराधना करें। अगर किसी भी व्यक्ति के हाथ पर और राहु रेखा ज़्यादा अमाउंट में दिख रही है तो इनको महादेव का आराधना करना चाहिए। इससे राहु रेखा के फल में कमी आता है, राहु रेखा के दुष्परिणाम में कमी आता है और जीवन में नई ऊंचाइयों को प्राप्त करते हुए ऐसे व्यक्ति आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद आप देखेंगे तो उसके बाद ग्रोथ है, जीवन में प्रगति व सफलता के योग बने हैं। आगे भी जीवन रेखा बढ़िया है, नो डाउट। ये कुछ यात्राओं का योग है, इस केस में यात्राएं रहती हैं। मंगल, ये आपकी ज़बरदस्त एक दिख रही है मुझे मंगल रेखा, बाकी लग्जरियस लाइफ के योग बने हैं। मनी मैनेजमेंट की लाइंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जीवन में पैसे आते हैं, थोड़े बहुत स्ट्रेस का लाइन है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है। शुक्र बढ़िया है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी और लगभग लगभग सारे प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है, तो ये एक प्रकार की राजयोग कारक स्थिति। इस केस में व्यक्ति का जीवन बहुत कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है और ये शुक्र और मंगल बढ़िया है तो कंफर्ट रहेगा। गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति जब भी सपोर्ट चाहिए मिल जाता है। डिजायर्स के अच्छे लाइन है तो महत्वाकांक्षी है और बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति है, दिल में कोई किंतु परंतु नहीं, कोई टेंशन नहीं है। अटेंड करे अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है। बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल है। ऐसे व्यक्तियों की जो वाक्पटुता होती है ना, ये बड़ी अच्छी होती है, बड़ी शानदार होती है। यहाँ पर आप देखोगे तो परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है। हृदय रेखा पर समान है भावुकता, आगे भी बहुत बढ़िया। विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती और जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा है, कुछ स्क्वायर साइन है, बेनिफिट जीवन पर डेफिनेटली कराता है इस केस में। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत समझदार, ये गजब की ये सूर्य रेखा यहाँ से भी दिख रही है, बेहतरीन, ये भी बहुत अच्छी आपकी भाग्य रेखा है। बुद्ध रेखा कोई खास सार्थक नहीं थी तो कोई खास व्यापार तो आपको करना नहीं है, तो बुद्ध रेखा को लेकर इतना मारा मारी भी नहीं है। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है। सूर्य पर ये ट्रायंगल्स जो कि डेफिनेटली आपको बेनिफिट कराएंगे। छत्तीस के बाद आपके जीवन में आपको भाग्योदय देखने को मिलेगा, सफलता व प्रगति देखने को मिलेगी। यहाँ पर से भी एक आपके बुद्ध, बुद्ध रेखा का ब्रांच है, मतलब मंगल से जुड़ा हुआ कार्य आप कर सकते हैं, नो डाउट। दोनों मंगल बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, समर्पित है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। कुछ यात्राओं का योग है, जीवन में इस केस में यात्राएं रहती हैं। चंद्रमा बढ़िया है, जीवन में जब धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आ ही जाती है, धन मान सम्मान को लेकर दिक्कत नहीं होता। तो ये था इनके तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट करें, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।